Welcome back friends, my channel fair and care tips. दोस्तों, आज मैं आपके हेल्थ से जुड़ी जानकारी लेकर आई हूँ, क्योंकि आजकल की बिजी लाइफ में लोग अपने खान पान का ध्यान रखना ही भूल जाते हैं और उन्हें कई तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ता है। इसलिए आज हम उन दोस्तों को बताएँगे कि वे अपने बिजी लाइफ में अपने खाने पीने में कौन कौन सी ऐसी चीज़ों को शामिल करें जिससे उन्हें परेशानियों का सामना ना करना पड़े। लेकिन इससे पहले जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वो नीचे दिए गए सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। साथ ही साथ अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें।
दोस्तों, क्या आप हिप्स की चर्बी से परेशान हैं? हिप्स की चर्बी ने आपका फिगर खराब कर दिया है, लेकिन आपके पास जिम जाने का समय नहीं है तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आज हम आपको हिप्स की बढ़ती चर्बी को कम करने वाली एक्सरसाइज के बारे में बताने जा रहे हैं। इस एक्सरसाइज को रोज़ाना कुछ देर घर पर आसानी से करके आप हिप्स की चर्बी को कम करके उन्हें सुडौल बना सकते हैं। सुंदर और सुडौल शरीर पाना हर महिला की चाहत होती है, लेकिन खान पान की गलत आदतों, फिजिकल एक्टिविटी के अभाव और अनियंत्रित लाइफस्टाइल के चलते महिलाओं का वजन बढ़ने लगता है और बढ़ती चर्बी शरीर के कई हिस्से जैसे पेट, कमर और हिप्स के पास जमा हो जाती है। आपको शरीर के इन जिद्दी हिस्से की चर्बी को कम करने वाली एक्सरसाइज के बारे में बताते रहेंगे। जी हाँ, महिलाएँ अपनी बॉडी शेप को लेकर काफ़ी परेशान रहती है, क्योंकि ज़्यादातर महिलाओं का बॉडी शेप गोल है और उनकी ज़्यादातर चर्बी पेट या उसके निचले हिस्से, कमर और हिप्स पर जमा हो जाती है। इसलिए उन्हें सबसे ज़्यादा बढ़ने वाली हिप्स की चर्बी को कम करने में बहुत मुश्किल होती है। अगर आप भी ऐसी ही महिलाओं में से एक हैं जो बड़े हिप्स साइज को लेकर परेशान है, तो आपकी समस्या का हल हमारे पास है। आइए ऐसे ही कुछ असरदार और आसान एक्सरसाइज के बारे में इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताते हैं। पहला है दोस्तों साइड लंजेस एक्सरसाइज। सबसे पहले सीधी खड़ी हो जाएं, फिर दोनों पैरों को कंधों की चौड़ाई के बराबर खोल कर रखें। अब हाथों को जोड़कर सामने की ओर करें, फिर दाहिने पैर को दाहिने तरफ फैलाएं और उस ओर झुकें। इस दौरान बाएं पैर को सीधा रखें और अपनी जगह से ना उठें। इस पोजीशन में कुछ देर के लिए रुकें और फिर पुरानी पोजीशन में आ जाएं। अब इस एक्सरसाइज को दूसरे पैर से करें। दूसरा है स्क्वाट्स। स्क्वाट्स भी हिप्स कम करने वाली सबसे अच्छी एक्सरसाइज है। यह एक्सरसाइज क्वाड्रिसेप्स, हैमस्ट्रिंग और ग्लूटस को मजबूत बनाने का काम करती है। इससे हिप्स की मसल्स को मजबूती मिलती है, उन्हें शेप में लाने में भी मदद मिलती है। इस एक्सरसाइज को करने के लिए सबसे पहले आप सीधी खड़ी हो जाएं, फिर दोनों पैरों को कंधों के बराबर चौड़ाई में खोलें। अब हाथों को बिना मोड़े कंधे के समानांतर सामने की ओर सीधा कर लें।
अब घुटनों को मोड़कर चेयर पर बैठने जैसी पोजीशन बनाएँ। लगभग 10 डिग्री तक सामने की ओर झुके और हिप्स को पीछे की ओर ले जाएँ। ऐसा करते हुए आपकी रीढ़ की हड्डी सीधी और शरीर टाइट होनी चाहिए। कुछ देर इस पोजीशन में रहने के बाद सीधे खड़े हो जाएँ। तीसरा है ब्रिज एक्सरसाइज। यह एक्सरसाइज भी हिप्स की चर्बी को कम करने में मदद करती है, क्योंकि इसे करने से हिप्स के हिस्से में स्ट्रेच महसूस होता है। साथ ही यह आपकी थाइड की बढ़ती चर्बी को कम करते हैं और इससे कमर दर्द और पीठ की अकड़न से भी आराम मिलता है। इसे नियमित करने से तनाव भी दूर होता है। इस एक्सरसाइज को करने के लिए सबसे पहले पीठ के बल लेट जाएँ, फिर घुटनों को मोड़ें और हाथों को बॉडी के साइज में रख लें। अब अपने हिप्स को ऊपर की ओर उठाएँ, हाथों से टखनों को पकड़ने की कोशिश करें। अगर आप ऐसा नहीं कर पा रही हैं तो हाथों को साइड में ही रखें। इस पोजीशन में कुछ देर के लिए रहें, फिर पहली पोजीशन में वापस आ जाएँ। इन तीन एक्सरसाइज को आप आसानी से करके अपने हिप्स की बढ़ती चर्बी को तेजी से कम कर सकते हैं। इसमें हिप्स की मसल्स को मजबूत बनाने में मदद मिलती है। साथ ही इसे करने से आपके शरीर में लचीलापन बना रहता है। साथ ही यह एक्सरसाइज आपके ग्लूट्स, क्वाड्स और हैमस्ट्रिंग पर काम करती है। हिप्स कम करने के लिए एक्सरसाइज को करने के लिए।